क्या लोकसभा चुनाव से पहले Bihar में खेला होने वाला है? क्या Bihar में नीतीश कुमार की सरकार जाने वाली है? क्या तेजस्वी यादव नीतीश के साथ नहीं, BJP के साथ खेला कर देंगे? ऐसा हम क्यों कह रहे हैं, इसको जानने के लिए पूरी वीडियो देखिए। लोकसभा चुनाव से पहले शुक्रवार को Bihar में नीतीश कैबिनेट का विस्तार हुआ। राजभवन में आयोजित शपथ ग्रहण समारोह के दौरान राज्यपाल ने जेडीयू, भाजपा के कुल 21 मंत्रियों को पद और गोपनीयता की शपथ दिलाई। इस दौरान जहां BJP खेमे से 12 चेहरों को मंत्रिमंडल में जगह मिली, तो वहीं जेडीयू की तरफ से 9 चेहरे मंत्रिमंडल में शामिल हुए। अब खबर आ रही है, इस कैबिनेट विस्तार के बाद BJP विधायकों के एक खेमे में नाराजगी है। BJP विधायक राजू सिंह के आवास पर आयोजित डिनर पार्टी में BJP के कई विधायक पहुंचे। कहा जा रहा है कैबिनेट में एमएलए की जगह MLC को तरजीह मिलने से कुछ विधायक नाराज हैं। सूत्रों के मुताबिक नाराज विधायकों ने अलग से बैठक भी की है और जल्द ही आगे की अपनी रणनीति का खुलासा करेंगे। MLC को ज्यादा तरजीह मिलने से नाराज राजू सिंह के आवास पर मिश्री लाल यादव, ज्ञानेंद्र सिंह ज्ञानू समेत कई विधायक पहुंचे थे। वीआईपी से BJP में आने वाले विधायक इस खेमे में शामिल हैं। BJP विधायक मिश्री लाल यादव ने कहा, ये चर्चा है कि MLC को कैबिनेट में ज्यादा तरजीह दी गई है। इस बार विधान परिषद से जिन नेताओं को मंत्री बनाया गया है उनमें हरि सहनी, दिलीप जायसवाल, मंगल पांडे, संतोष कुमार सिंह और जनक राम जैसे नाम शामिल हुए। शुक्रवार को कैबिनेट विस्तार हुआ था। बता दें, नीतीश कुमार के नेतृत्व वाले एनडीए सरकार के मंत्रिमंडल विस्तार में जनता दल यूनाइटेड यानी जेडीयू के 9 विधायकों के अलावा भारतीय जनता पार्टी भाजपा के 12 विधायकों को शामिल किया गया है। इस मंत्रिमंडल में विस्तार जातीय समीकरणों का पूरा ध्यान रखा गया है, जिसमें 6 सवर्ण, 6 दलित, 4 अति पिछड़ा, 4 पिछड़ा, 1 मुस्लिम शामिल है। गौरतलब है, 28 जनवरी को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने महागठबंधन से नाता तोड़कर इस्तीफा दिया था। उस दिन राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन यानी एनडीए के मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ले ली थी। इस दौरान उनके BJP नेता सम्राट चौधरी और विजय कुमार सिन्हा ने डिप्टी सीएम पद की शपथ ली थी। इसके अलावा भाजपा कोटे से एक और जनता दल यूनाइटेड के 3 और जीतन राम मांझी की पार्टी हिंदुस्तानी आवाम मोर्चा के एक मंत्री और इकलौते निर्दलीय विधायक ने मंत्री पद की शपथ ली थी।